सोचिए कि आप एक माचिस जलाएं और आपके आसपास मौझूद हर चीज में तुरंट आग लग जाएं। चाहे आप किसी हरे भरे जंगल में ही क्यों ना हो। और जब ये हो रहा हो, सोचिए कि तब जायंट इंसेक्ट्स आपका पीछा कर रहे हो। ये बस कुछ ऐसी चीज़े हैं जो तब होंगी जब आप एक ऐसी दुनिया में रह रहे हों जिसका आट्मोस्फियर प्योर ऑक्सिजन का बना हो, यानि वातावरण में शुद्ध ऑक्सिजन के अलावा कुछ ना हो। अर्थ पर और क्या-क्या चीज़े होंगी? क्या आप जिन्दा बच पाएंगे? आप देख रहे हैं What If Hindi और ये है क्या हूँ अगर अर्थ का आट्मोस्फियर प्योर ऑक्सिजन से बना हो? ऑक्सिजन हमारे अट्मोस्फियर का 20% है और बाकी का हिस्सा जादतर नाइट्रोजन है। ये कोई सीक्रेट नहीं है कि आपको ऑक्सिजन की जरूरत है। इसकी बज़ा से हम सांस ले पाते हैं और हर तरह का जीवन इसकी बज़ा से ही है। अगर अट्मोस्फियर में ऑक्स अक्सिजन के अलाबा कुछ ना हो। शुरुवात में ये सुनने में एक अच्छी बात लग सकती है। ओक्सिजन की वजह से हम जीते हैं और इससे ही हमारी बॉडीज को एनरजी मिलती है। तो जादा ओक्सिजन होना तो अच्छी बात हुई ना। दुनिया में तो ऐसे ऑक्सिजन बार्ज भी हैं जो 95% ऑक्सिजन के हिट्स ओफर करते हैं। ये सर्विसेज आपको काम में ज़्यादा प्रोडक्टिव बनाने से लेकर आपका हैंग ओवर ठीक करने तक कई चीजों का दावा करती हैं। अगर आप हर वक्त 100% ऑक्सिजन में सांस ले पाते तो क्या आप एनरजी से पूरी तरह से भरे होते या खुद का सूपर हुमन वर्जन होते नहीं, बिल्कुल भी नहीं। जरूरत से ज़ादा ऑक्सिजन असल में बुरी साबित हो सकती है। एक वक्त पर ये इनसानों के लिए जहरीली बन सकती है। अगर आप बहुत सारी ऑक्सिजन बहुत तेजी से अंदर लेते हैं तो इससे फ्री रैडिकल्स बनने लगते हैं। Free Radicals ऐसे Earth High Atoms होते हैं जो Cells को नुकसान पहुचाते हैं और इनका Link कई सारी बीमारियों से भी होता है जैसे Cancer और Alzheimer's ऐसा भी माना जाता है कि इनका Link जुरियों और सफेद बालों जैसी चीजों से भी होता है तो अगर हम Atmosphere की Pure Oxygen के साथ एक लंबे वक्त तक जिन्दा रह पाते हैं तो काफी Chances हैं कि हम ज़्यादा बूढ़े नजर आने लगेंगे पर ये बस तब हो सकता है जब हम Evolve हो जाएं और अपने नए सिर्फ Oxygen वाले Atmosphere के हिसाब से ढल जाएं अगर ये तुरंथ हो जाता है तो आपकी Chest हर बार गहरी सांस लेने पर दुखती रहेगी आपके Lungs में Fluids जमा हो जाएंगे और आपको चक्कर आने लगेंगे जैसे जैसे आप सांस लेना जारी रखेंगे आपके Lungs बिगड़ने लगेंगे और साथ ही आपका दिमाग भी तब तक जब तक आप बेहोश होकर मर न जाएं इंसेक्ट्स के लिए कहानी कुछ और ही होगी लगभग 30 करोड साल पहले अर्थ पर जाएंट इंसेक्ट्स घूमा करते थे उस वक्त पर अर्थ के अट्मोस्फियर में 35% ऑक्सिजन थी यानि आज जिस 20% में हम सांस लेते हैं उससे कहीं ज्यादा रिसरचर्स को शक है कि उन जाएंट इंसेक्ट्स के पीछे ऑक्सिजन का ही हाथ था इसका कनेक्शन उनके ट्राकियल सिस्टम से था मतलब ट्यूब्स का वो नेटवर्क जिससे ऑक्सिजन इंसेक्ट्स के सेल्स तक जाती है और कार्बन डायोकसाइड बाहर निकलती है अगर अट्मोस्फियर में ज्यादा ऑक्सिजन होती तो इंसेक्ट्स के ट्राकिया फैल जाते और उनकी बोडिज और बड़ी होती जाती लेकिन उन बयानक आग की घटनाओं का क्या जिनके बारे में हमने आपको पहले बताया अगर आप इतने लंबे वक्त तक जिन्दा रह पाते हैं कि माचिस जला सकें तो उसके बाद आप ज्यादा वक्त के लिए नहीं बचेंगे जैसे ही आप किसी चीज को जलाएंगे कोई भी चीज तुरंत ही आग पकड़ लेगी और बड़ा धमाका हो जाएगा ओक्सिजन आग के फैलने और बढ़ने के पीछे एक बड़ी बज़ा होती है अगर हमारे अट्मस्फियर में सिर्फ ओक्सिजन हो तो जो भी आग हम जलाएंगे वो बड़ी होती जाएगी जो कैंप में जलाए गई छोटी सी आग रही होगी वो अब एक भयानक धमाके में बदल जाएगी तो अगर आप सिर्फ ओक्सिजन में सांस ले सकें तो जाइंट इंसेक्ट्स और अर्थ का हर तरफ से जलना जीवन को काफी मुश्किल बलकी नमुम्किन बना देगा बचने का एकलौता तरीखा है कि हम इसके हिसाब से ढल जाएं और ध्यान दें कि कभी आग लगे ही न और अगर आग हो ही न तो आपका जीवन कैसा होगा जानने के लिए देखते रहें What If Hindi